नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। तो चलिए आज मैं आपको जो अपडेट देने जा रहा हूँ वो फर्स्ट लिस्ट के रिगार्डिंग है और ये है आपका LLB two year course का जो निकला निकाला गया था उसके लिए है। जो आपको बता मैंने पहले डाला था कि Institute of Legal Studies Ranchi University Morabadi campus Ranchi के लिए जो LLM two year course जो है उसके लिए निकाला गया है। तो LLM session जो है 2022 से 24 तक का है, ठीक है। इसके लिए आपका जो फर्स्ट लिस्ट निकाल दिया गया है, प्रोविजनल लिस्ट है, ठीक है। इसके अनुसार आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करके एडमिशन अपना तय कर सकते हैं। आ, इसके लिए जो नाम निकाला गया है, देखिए कैटेगरी वाइज भी दिया गया है। वहीं आपका ओपन सीट थर्टी है, थर्टीन सीट ही है उसमें उसमें आपका देखिए डेट जो दिया गया है कब आपको जाना है वो अट्ठाईस सात दो हज़ार बाईस से लेकर के एक आठ दो हज़ार बाईस के बीच में आपको काउंसलिंग होगा, ग्यारह बजे से लेकर के तीन बजे तक। क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। लाइक शेयर सब्सक्राइब वीडियो को कर लीजिए, चैनल को कर लीजिए, बगल का बेल आइकन भी बजा लीजिए हर तरह का अपडेट पाने के लिए। देखिए आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या लेके जाना है। डॉक्यूमेंट आपको इस तरह से लेकर के जाना है कि सी एस एल सी और सी एल सी, मतलब कि स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट या college leaving certificate original, character certificate जो मिलता है उसके साथ में ओरिजिनल, माइग्रेशन सर्टिफिकेट ओरिजिनल चाहिए। वहीं कास्ट सर्टिफिकेट इफ़ अप्लीकेबल, अगर आप अप्लीकेबल हैं, कास्ट वाइज भरे हैं तो आपको वो लेके जाना है। वहीं आपको एंटी रैगिंग डिक्लेरेशन जो है वो आपको मिल जाएगा कॉलेज के वेब, आपका जो LLB का जो आपका ये है वेबसाइट है उसमें मिल जाएगा। आधार कार्ड, मार्कशीट टेन का चाहिए, टेन LLM का मैं बता रहा हूँ तो टेंथ का मार्कशीट चाहिए और LLB marksheet three year course का, और नहीं तो फिर LLB integrated course जो मार्कशीट है पाँच ईयर का वो चाहिए। उसके बाद में फॉर अपेयरिंग कैंडिडेट, जो अपेयरिंग कैंडिडेट है उनका सेमेस्टर वन से फाइव तक का मार्कशीट जो है उनको आप देना है। और नहीं तो फिर आपका जो आपका LLB integrated कर रहे थे उनका वन से लेकर के नाइन मार्कशीट जो है उनका देना है। पासपोर्ट साइज फ़ोटो चार पीस लेकर के आना है। वहीं DD जो है, मतलब DD मतलब डिमांड ड्राफ्ट, वहीं तीस हज़ार रुपया, तीस हज़ार का आपका बनेगा। कौन सा फेवर, फेवर इसका बनेगा A one Institute of Legal Study Ranchi University, payable to at Ranchi, मतलब ये आपका होना चाहिए। DD आपका ये बनेगा तीस हज़ार का। उसके बाद में ये डॉक्यूमेंट सारा लेकर के आपको जाना है काउंसलिंग में, काउंसलिंग के तौर पे। उसके बाद में आपका एडमिशन कंफर्म हो पाएगा LLM two year course के लिए। और, और भी अपडेट पाने के लिए आप बने रहेंगे NKP Production के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।